गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं यहीं आसा करती हूं आप सब लोग मस्त होंगे और स्वस्त होंगे तो गाइस अभी बच रहे हैं सुपह के नौ और मैं ना पूरे काम से होगी हूं बिल्कुल रेड़ी मेरी पूजा हो गई है और मैंने नहा भी लिया है और ब्रेकफास में बनाने जा रहे हूं सूची का हलुआ क्यूंकि मेरे कृष्ट को सूची का हलुआ खाना उसके लागरमियों का सीजन रफी चल रहा है तो मार्केट में कैरी बहुत आ रही है और हर किसी के घर में भी कैरी जरूर आती होंगी कोई चटनी बना रहा है या कोई कुछ बना रहा है तो फिर मैं आज लौजी की सब्जी बनाने जा रही हूं और उसकी रेसिपी में आज आप स करें लौजी की सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है एक तो ना जो कैरी होती है वह पहले से ही और घटी रहती है फिर उसमें जो हम जब बनाते हैं उसको गोड़ बागेरा सब कुछ जालके तो खाने में बहुत ही प्यारा बहुत ही अच्छा स्वात आता है काफ मेरा सूजी का हलुअ बिलकुल बनके हो गया है डी क्रिस की थोड़ी सी तभिया सही नहीं है उसको फीवर आ रहा है तो उसको थोड़ा सा मन हो रहा था खाने के लिए कुछ मेथा तो मैंने कहाका क्यों ना सूजी का हलुआ बना लेते हैं तो यह ब्रेक्फस्ट में हमारा हो सूजी का हलुआ तो आप सब लोग भी खा लीजिए सूजी का हलुआ बिल्कुल बन कर हो गया है रीडी तो अम मैं इसको ब्लेट में रखे क्रिस को दे दीती हूँ तो वो खा लेता है और उसके बाद मैं बनाती हूँ लौंजी की सबजी थोड़ा सा ही बनाया है मैंने सूजी का हलुआ तो ना यहां क्रिस को मैं दे दीती हूँ बाकी का जो बचा हम सब लोग खा लें गाए और अम मैं सबसे पहले ये जो मेरी केरी रखे हूँ इन्ती मैं इनको छिल लेती हूँ और इनको छिलने के बाद अच्छे से और आप ऐसी केरी आने लगी है कि अब ना गुठली वाली केरी आ रही है उनके अंदर ना गुठली निकल रही है तो ना मैं इनकी गुठली को भी मतलब नहीं फैकूंगी बैश नहीं करूंगी उसको भी मैं यूज कर लूँगी इसी सबजी में डाल दूँगी क्योंकि ना गुठली को कटकर हो गई इयहे बिलकों है यह सबसे पहले मैं इसको धो लिटी हूं कि ना मैंने ना केरी ना धोकर रखी ती पर फिर थे लें काटने के बाद के बाद मैं इसको और अच्छ से धो यह आज कल बीमारी इतनी फैल रही है तो काफी डर लगा रहता है अंदर से तो परवाई ना बढ़ते हैं और साबधानी से सारे काम करें सबजी बगएर अच्छी से धूधा के बनाएं और ना सैनिटाइजर कर लें जब भी सबजी लेकर आए थोड़ी देर दूप में रखा रहने दे उसके बाद ही हम लोग यूज करें तो ज़्यादा बेटर है तो यहा मैने निकाला है वन इस्पून सौप और बन इस्पून यह जीरा और अहाब इस्पून लोगी में यहाँ पे मैथी दाना तो यह तीनो चीजे मैंने यहाँ पर ले लिए हैं आप देख सकते हैं मैने प्लेट में रखी सब्क्राइब ये सब्सके थे सब्सक्राइब करें ऑज्वाइन मैंतिदाना अच्छे भुन जाए जादा गी करना के हैं जादा की यूज रही करना है ऊप तो यहां में अभी मेरा घी अच्छा सा गरम हो गया है तो में यहां मेथ्व डाना डाल देतीमूं कि यूं और मैथी डालना डालने के बाद में सॉंप जो मेरे जीरा बच्ची हुएं पहले मैं इसको अच्छे से फ्राइ कर लीते हूँ यह देखो थोड़ी हल्की हल्की सी मैथी दाना हो जाएं ब्राउन कलर का तो फिर उसके बाद हम जीरा और सौप भी डाल देते हैं तो मैं इसको अच्छे से चला दूँगी अब ये देखो अच्छे से ये भी पक गए हैं अब मैं इसमें डालूँगी जो हमारी कटी हुई रखी थी केरी तो फिर मैं उसको इसमें डाल दूँगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगे तो केरी को मसाले के साथ में अच्छे से फ्राई करने के बाद फिर मैं आंगे की प्रोसेस आपको बताती हूं फिर क्या करना है तो सबसे पहले तो ये मेरे सारे मसाले अच्छे से फ्राई हो जाएं उसके बाद लेती हूँ मैं अपने ये कैरी जो मैंने यहां बासकेट में रखी हुई है ये कैरी अब मैं अपने ये कैरी को यहां डाल देती हूँ फिर मैं अच्छे से इनको मिक्स कर लूँगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगी ताकि ये सारे मसाले में अच्छे से फ्राई हो जाए तो यहां मैंने है ना अपने इंडेक्सन चूले का ही उच कर रही हूँ और मेरी ये कडाई है वो इंडेक्सन चूले की है और इस्टील की ज्यादातर में आज कर लेना इसी का ही उच कर रही हूँ इस्टिल के बरतन भई ही खाना पका रही हूँ जो हमारे लिए काफी अच्छा रहता है तो इसको ना मैं बिल्कुल धीमी धीमी गैस पे ना इसको मैं अच्छे से पका लेती हूँ अब यह अच्छे से फिराई हो गए हैं तो आपना मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा पानी इतना पानी डालना है कि यह हमारे केरी यह जो अच्छे से बॉयल हो जाएं उस पानी में ज्यादा पानी नहीं डालना है थोड़ा सा ही पानी डालना है तो यहां मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है अब यह मैं ना ऐसे ही इसको मतलब बस ऐसे ही छोड़ दूँगी अब यह इसको ना जब तक वो जब तक इसको ना बॉयल हो जाएं यह अच्छे से मेरी कैरी इसी में पानी में और उसके बाद फिर मैं आंगे की प्रोसेस आपको बताती हूँ फिर आंगे क्या करना है और यह आई थब कितनी से मेरी कैरी तो मैं इस यहां पर थोड़ा सह गोर ढला दी और थोड़ी सी मैं मेस में छक्कर तो थोड़ी सी में यहां पर शकल भी ढाल दूंगी तो मैं दोनों चीजे यूज़ करती हूँ तो आप लोगों को जो चीज़ यूज करना है कर सकते हैं, दोनों करना है तो दोनों कर सकते हैं, एक यूज करना है तो एक यूज कर सकते हैं, मैं तो दोनों यूज करती हूँ, क्योंकि दोनों ना ज्यादा वेटर रहती है, अगर हम गुड़ी गुड़ी की बनाएंगे तो तो उसका कलर ना ब्लेक-ब्लेक सा होया था जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं राती है और अगर हम दोनों चीजे जालते हैं साथ में तो उसका कलर भी अच्छा आता है सबजी का और खाने में जो टैस्ट रहता है वो भी अच्छा आता है इसलिए ना आप लोग भी है न फ़्क स्टों धनीय हाप इसपून लाल मिλ्च ऑड़ कर दितने सकी नमक तो यहां मैंने आप मसाले ढी है दनीया आ मिल्ची होडर और नमक तीनों चीजें डालने के बार में इसको अच्छे से या नहीं पकी हैं अच्छे से कितना अच्छे से बॉयल हो रही है यह मेरी केरी बस थोड़ी सी टाइम थोड़ा सा टाइम ओर लगेगा इसको बनने के लिए और यहां मैंने चेक कर लिया इसको अच्छे से कि यह पक गई है या नहीं तो यहां मेरी सबजी जो बनके हो गई बिल्कुल रेड़ी जरासा भी टाइमने लगा काफी जल्दी बन जाती है और ये मेरी सब्जी बनकर बिल्कुल रेड़ी हो गई है आईए आप सब लोग भी खाली जीए टेस्ट करिए कैसी बनी है तो गाइस अज कम मेरे ये वीडियो आप समनों को कैसा लगा और मेरी ये र जरू बताना कि वीडियो और मेरी रेसिपी कैसी लगी आज आप सब को उमीद करते हूं कि आज कम मेरे ये वीडियो आप समनों को बेहर पसंद आया होगा अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नियू है तो सब्सक्राइब करें और बेल आकार को प्रेश करना न भूलें ताकि मेरे निउब लॉक्स एणी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहें और आप उन्हें देखते रहें और प्लीज इसी तरह सपोर्ट करते रहें और मेरे चैनल को और आगे बढ़ते जाएं और मेरे वीडियो को पूरा जरूर देखा करें पलीस सपोर्ट करें मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा सपोर्ट की जरूरत है आप सब लोग के सब बैना कुछ नहीं हो पाना लग second आप सबके सपोर्ट की लग्णक को बहुत जरूरत है तो फिर मिलते हैं एक नेस्म्स ब्लॉग and next video के साथ तब तक के लिए take care and bye bye see you again